नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ITI NCVT second year के एग्ज़ाम अभी रनिंग में है और आज 9 जनवरी 2022 को workshop calculation and science और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का पेपर हुआ है। दोस्तों, हम आज के वीडियो में workshop calculation and science में पूछे गए प्रश्नों का विश्लेषण करेंगे, आपको सभी प्रश्नों का उत्तर बताएंगे। यदि आपका एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुआ तो इस वीडियो के सभी प्रश्नों को आप ज़रूर देखें। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आईटीआई में बहुत से क्वेश्चन प्रीवियस पेपर से रिपीट हो जाते हैं, इसलिए हो सकता है इन प्रश्नों में से आपकी वीडियो में, सॉरी, आपके पेपर में भी इस वीडियो में से कई प्रश्न आपको देखने को मिल जाएं। दोस्तों, हमने प्रीवियस पेपर पर कई वीडियोज़ और भी बनाए हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप प्लेलिस्ट में जाकर उन सभी वीडियोज़ को भी ज़रूर देखें। चलिए आज के प्रश्नों से शुरू करते हैं। नंबर वन सवाल आपकी स्क्रीन पर है, इंजीनियरिंग ड्राइंग का क्या उपयोग है? अब देखो, प्रश्न तो workshop calculation and science में आया है, लेकिन पूछा ड्राइंग के बारे में है। दोस्तों, ये एस्टिमेट एंड कॉस्टिंग वाला जो टॉपिक है उसमें से क्वेश्चन आया कि जब भी हम किसी मटेरियल की एस्टिमेटिंग या कॉस्टिंग लगाते हैं ना, तो उससे पहले एक उसकी ड्राइंग तैयार की जाती है, तो उसका पर्पज़ क्या है? ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। तो वास्तव में हम ड्राइंग जो तैयार करते हैं ना, इससे हमें एक तो मटेरियल का एस्टिमेटिंग आंकलन हो जाता है और वर्क की परफॉर्मेंस कैसी होगी, काम का निष्पादन कैसा होगा, उसका बड़ा सटीक एनालिसिस हम यहाँ पे कर पाते हैं। ये उत्तर आपको करना है, सामग्री का आंकलन और काम के निष्पादन का पता करने के लिए। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पेपर सीबीटी होते हैं, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होते हैं, इसलिए बच्चों को जितने क्वेश्चन याद रहते हैं वो हमें उतने ही क्वेश्चन भेजते हैं और हम वही उतने ही प्रश्नों का वीडियो बनाकर आपके सामने लाते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आपने यदि हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियो को अपने दोस्तों को भी फॉरवर्ड करें ताकि वो भी अच्छे नंबरों से पास हो सके। दोस्तों, हम चैनल पर भर्ती परीक्षाओं के लिए भी मटेरियल, न्यूज़ नोटिफिकेशन उपलब्ध करवाते हैं, इसलिए चैनल आपके लिए उपयोगी होगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आगे दोस्तों सवाल पूछा कि किसी भी वस्तु का भार कितना स्थानांतरित किया जा सकता है जब 30 किलो के बल से घर्षण का गुणांक दिया गया है हमें। ठीक है, यानी हमें जो फोर्स है वो दिया हुआ है। हम सभी जानते हैं कि म्यू बराबर फोर्स बटे वर्क होता है या वेट होता है, यूँ बोल सकते हो।
जब अब हमें यहाँ से अगर हम देखें तो हमें वस्तु का वेट कैलकुलेट करना है, तो जो फोर्स यानी बल है उसमें आपको घर्षण गुणांक का भाग दे देना है। आपका आंसर आएगा डी 2400 किलोग्राम। दोस्तों चैप्टर वाइज क्वेश्चन आते हैं, घर्षण वाले में से एक न्यूमेरिकल जरूर आ रहा है। आप इसके तीनों तरीकों से जो भी एग्जाम्पल बनते हैं उन सभी को कवर अप जरूर करके जाएं। ये इलास्टिसिटी में से क्वेश्चन आया है, जो सामग्री का गुण होता है इलास्टिसिटी का, प्रतिबल विकृति वाले में वो पूछ रहा है कि किसी भी लोचदार सामग्री जो होती है उसमें उसकी मूल लंबाई का अधिकतम कितने प्रतिशत खिंचाव स्वीकार्य है। ये हिंदी में कन्वर्ट किया हुआ है ना, इसलिए लैंग्वेज इसकी मिसमैच हो रही है, शब्द आगे पीछे हो गए। कुल मिलाकर शब्द ये पूछ रहा है कि कोई भी इलास्टिक मटेरियल होता है ना, उसको मूल लंबाई का अधिकतम कितने प्रतिशत तक उसमें खिंचाव सहन हो सकता है, तो वो है 300%। सी उत्तर आपको सही करना है और ये परफेक्ट है, एकदम फिक्स आंसर है, याद रखें जरूर पेपर में आ सकता है। अगला क्वेश्चन वहीं एस्टिमेटिंग और कॉस्टिंग से दिया कि न्यूनतम अनुज्ञेय आकार कितना है जब एक एल्यूमिनियम के तार का प्रयोग आकलन में लिया जाता है। जब भी एस्टिमेट लगाया जाता है किसी सर्किट में तो एल्यूमिनियम कंडक्टर का साइज 1.5 एम एम स्क्वायर लिया जाता है। आपको इसका ए उत्तर सही करना है, 1.5 वर्ग एम एम। अगला प्रश्न घातांक वाला है, ये हर पेपर में रिपीट हो रहा है भाई, इसको तो अच्छे से पढ़ लेना और मैंने कई बार वैसे बताया भी है। जब आधार समान हो तो दो संख्याएं जब गुणा में हो तो उनके घातांक जोड़े जाते हैं, ए उत्तर सही हो जाएगा, यानी ए की पावर एम प्लस एन हो जाएगा। ठीक है, अगर ये संख्याएं बटे में होती ना तो घातांक आपके माइनस हो जाते। घातांक गुणा कब होता? जब ए की पावर एम की पावर एन होती, इस सिचुएशन में एम इंटू एन होता, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र क्या है जब उसका व्यास डी हो। देखो वृत्त का क्षेत्रफल त्रिज्या से निकाला जाता है तब होता है पाई आर स्क्वायर, और जब व्यास से निकाला जाता है तो फॉर्मूला होता है पाई डी स्क्वायर बटे चार। ए ऑप्शन आपके सामने है, पाई डी स्क्वायर बटे चार कर देना, पाई आर स्क्वायर वाला ऑप्शन दिया ही नहीं तो ज़्यादा इसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर घर्षण का कोण पूछा था चित्र देकर, घर्षण का कोण यहाँ बनता है, ठीक है ना, तो कोण आर ओ एस, ठीक है, ये हो जाएगा आपके घर्षण वाला, बी उत्तर कर देना, ठीक है, एंगल आर ओ एस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा यदि त्रिज्या दस सेंटीमीटर है तो देखो पाई आर स्क्वायर कर दो, पाई का मान तीन पॉइंट एक चार, आर स्क्वायर यानी दस इंटू दस, है ना। कैलकुलेशन करोगे तो उत्तर कितना आएगा, तीन सौ चौदह वर्ग सेंटीमीटर। ए ऑप्शन अपना यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि 625 की घातांक जीरो है तो उसका मान क्या है। याद रखें बहुत सिंपल क्वेश्चन है, किसी भी संख्या के घातांक अगर जीरो है तो उसका मान हमेशा एक होता है, ठीक है। यानी x की घातांक जीरो और 625 की घातांक जीरो और ये सब एक के बराबर है, यानी इनका मान जो है वो बिल्कुल एक है, आप यूँ समझ सकते हैं। अगला प्रश्न, कुल श्रम शुल्क कितना है, कितने पैसे लिए वायरिंग का काम दो दिन में पूरा किया गया, ठीक है। एक Electrician था, एक हेल्पर था। Electrician आठ सौ रुपये डेली के, हेल्पर के चार सौ रुपये डेली के थे। देखो डेली की दाढ़ी कितनी हो गई, मतलब जो सैलरी है वो कितनी होगी, बारह सौ रुपये। काम कितने दिन में पूरा हुआ, दो दिन में, चौबीस सौ रुपये इसका पैसा हो गया, ठीक है। आपको चौबीस सौ रुपये ऑप्शन की तरफ जाना था। अगला जो प्रश्न है वो पूछा गया, ये देखो फिर घातांक वाला ही आ गया कि इस घातांक वाले सिस्टम का मान कितना होगा। तो देखो दोनों घातांक ऐसे ब्रैकेट में होती है ना, तो अब घातांक मल्टीप्लाई हो जाएंगे, पाँच इंटू सात होगा और ए की पावर पैंतीस, थर्टी फाइव इसका उत्तर हो जाएगा। आपको यहाँ पर ए ऑप्शन सही करना है। अगला दोस्तों प्रश्न है कि रिवेट पर कौन सा बल कार्य करता है। रिवेट क्या होती है आपको पता है? रिवेट होती है बिना उष्मा उपचार के दो धातुओं को जोड़ना। उष्मा से हम अगर दो धातुओं को जोड़ते हैं तो वो प्रक्रिया कौन-कौन सी है? सोल्डरिंग, ब्रेजिंग और वेल्डिंग। लेकिन रिवेट एक ऐसा जॉइंट है जिसमें कोई हीट उत्पन्न नहीं होती, समझ गए होंगे। ऐसे रिवेट होती है, दोनों तरफ से चोट लगाई जाती है। जब दोनों एंड पर चोट लगती है तो इसको सियरिंग बल या सियरिंग फोर्स बोला जाता है इंग्लिश में। हिंदी में इसको कर्तन बल या कतरनी बल के नाम से जानते हैं। आपको यहाँ सी ऑप्शन के साथ जाना है। अगला प्रश्न पूछा, what is the formula for area of circle. वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र क्या है? तो एक तो वही था पाई डी स्क्वायर बटे चार और दूसरा होता है पाई आर स्क्वायर, तो बी उत्तर कर दो। अगला सवाल, अब देखो वैसे देखा जाए तो वृत्त के क्षेत्रफल से देखो तीन सूत्र सवाल आ गए, दो तो फॉर्मूले पूछे और एक न्यूमेरिकल पूछा। अगला क्वेश्चन है कि किसी भी जो मटेरियल होता है उसकी एस्टीमेट कॉस्ट यानी अनुमानित लागत को कौन तैयार करेगा? वही करेगा जो एस्टीमेटर होगा, है नी, अनुमानक होगा, वही तो बताएगा हमें कि लगभग इसकी अनुमानित कॉस्ट इतनी है।
अगला प्रश्न है, धातु के टुकड़े का रंग कैसा होगा जब हीट ट्रीटमेंट करते समय उसे 250 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करते हैं तो ब्राउन, भूरे रंग का हो जाता है टुकड़ा, ठीक है। कोई भी मेटल हो 250 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करेंगे वो भूरे रंग का हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक लाख रुपए है मूल राशि, साधारण ब्याज ज्ञात करना है, दस प्रतिशत प्रति वर्ष एक साल का बताना है। देखो दस वर्ष साल का है ना, तो सीधा सीधा एक लाख का दस परसेंट निकाल दो, दस हज़ार रुपये आएंगे, है ना। डी उत्तर सही हो जाएगा। एक साल के लिए इसका ब्याज कितना बनेगा, दस हज़ार रुपये। अगला प्रश्न है, किसी मशीन में दक्षता पर क्या प्रभाव पड़ेगा यदि उसमें लुब्रिकेशन समय पर देते रहेंगे। मशीन में लुब्रिकेशन कहाँ होता है, जैसे बेयरिंग में ग्रीस देते रहे या ऑयल सिस्टम है, समय समय पर ऑयल की आपूर्ति होती रही, तो सीधी सी बात है दक्षता बढ़ेगी। फिर मोटर प्रॉपर काम करेगी कि नहीं, अगर लुब्रिकेशन सही होगा तो काम करेगी। बस दोस्तों कुल मिलाकर इतने ही क्वेश्चन हमें मिले थे। बाकी ये pdf नोटिफिकेशन हम टेलीग्राम पर डाल देंगे, आप वहाँ से इसे ले सकते हैं और इसमें जितने भी प्रश्न हैं उनको पढ़ करके ज़रूर जाएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो अपने दोस्तों को फॉरवर्ड ज़रूर करें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड ज़रूर करें।